नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं मैं आपका हमारे YouTube channel the mechanical educators में। दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्स में biomass एनर्जी के बारे में। पर्टिकुलरली इस वीडियो लेक्चर में हम जो है वो biomass एनर्जी को कवर करेंगे। biomass एनर्जी जो है वो किसे कहा जाएगा और इंडियन biomass energy scenario के बारे में भी जो है हम डिस्कस करने वाले हैं। परंतु दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल पर नॉन कन्वेंशनल एनर्जी सोर्स के जो प्रीवियस चैप्टर्स है वो अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल पर नहीं देखे तो उसकी जो लिंक है वो यहाँ पर आपको आई बटन में मिल जाएगी और उसका पूरा का पूरा जो प्लेलिस्ट है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी अवेलेबल है, तो वहाँ पर जाके आप चेकआउट कर सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो लेक्चर फर्स्ट हम biomass के साथ। तो biomass जो है वो किसे कहा जाएगा, biomass आप कैसे जो है वो डिफाइन कर सकते हैं। Biomass की डेफिनेशन जो है वो बहुत ही सिंपल है। Biomass is biodegradable biodegradable organic matter that has been found on the terrestrial as well as the aquatic plants, यानी कि टेरेस्ट्रियल biomass भी जो होता है और एक्वेटिक biomass भी होता है। तो यहाँ पर टेरेस्ट्रियल biomass किसे कहा जाएगा कि जो पृथ्वी की सतह पर या फिर जो लैंड पर जो हमें देखने को मिलते हैं प्लांट्स, क्रॉप्स, तो उसे जो है वो हम टेरेस्ट्रियल biomass कह सकते हैं। और एक्वेटिक यानी कि जो है वो वाटर के अंदर हमें देखने को जितने भी प्लांट्स, एक्वेटिक स्पीसीज देखने को मिलते हैं उसे हम एक्वेटिक biomass कह सकते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर इसे क्यों कहा गया है, यानी कि biomass को जो है वो क्यों हम बायोडिग्रेडेबल ऑर्गेनिक मैटर कह सकते हैं। तो biomass में से जो है वो बायो एनर्जी यानी कि biomass एनर्जी आप कैसे जनरेट करेंगे कि बायोडिग्रेडेबल जो ऑर्गेनिक मैटर है उसे आप बैक्टीरिया की प्रेजेंस में, बैक्टीरिया की जो प्रेजेंस है उसमें जो है वो आप उसे ऑक्सीजन की प्रेजेंस में या फिर ऑक्सीजन की एब्सेंस में उसे जो है वो आपको क्या करना है, सिंपली उसको सड़ाना है। और सड़ने के बाद जो है वो आपको solid fuels, liquid fuel as well as gaseous fuels भी जो है वो आप प्राप्त कर सकते हैं उसमें से। तो वहीं पर अगर हम बात करते हैं टेरेस्ट्रियल biomass में से, तो टेरेस्ट्रियल biomass में जो टेरेस्ट्रियल प्लांट्स होते हैं उसमें से जो है वो जनरली हमें सॉलिड फ्यूल्स मिलते हैं। यानी कि यहाँ पर आप देख सकते हैं कि इसको जो है वो क्रॉप्स को जो है वो जब आप सुखा देते हैं या फिर जो सोलर एनर्जी की जो प्रेजेंस होती है उसमें जो है वो थोड़ा सा आप रखेंगे तो जो मॉइस्चर कंटेंट होता है उसमें से वो जो है वो ज़ीरो हो जाएगा। और मॉइस्चर कंटेंट जैसे ही ज़ीरो होता है तो आप उसे एज ए यूज़ कर सकते हैं सॉलिड फ्यूल्स के तौर पर। और वहीं पर अगर हम बात करें तो टेरेस्ट्रियल प्लांट्स में जो है वो एनिमल और रेजिडुअल जो वेस्ट होता है प्लांट्स का या फिर एनिमल का जो वेस्ट होता है, सुएज वेस्ट होता है, उसमें से जो है वो हम गैसियस फ्यूल्स जनरेट कर सकते हैं। गैसियस फ्यूल्स यानी कि जो है वो सी एच फोर मीथेन या फिर बायोगैस हम जनरेट कर सकते हैं। उसके बाद में अगर हम बात करते हैं एक्वेटिक biomass में से, तो जनरली एक्वेटिक biomass में से हमें मोस्ट ऑफ लिक्विड फ्यूल्स देखने को मिलते हैं, यानी कि लिक्विड फ्यूल्स हम जनरेट कर सकते हैं। लिक्विड फ्यूल्स में जो है इथेनॉल, मिथेनॉल जो है वो जनरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों आपको पता चल गया होगा कि biomass स्पेसिफिकली किसे कहा जाएगा कि biomass is a biodegradable organic matter that has been found on a terrestrial as well as aquatic lands या फिर एक्वेटिक नेचर। तो दोस्तों नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं biomass एनर्जी के बारे में, biomass एनर्जी जो है वो किसे कहा जाएगा? जैसे मैंने आपसे बात की कि biomass is an organic matter produced by terrestrial as well as aquatic plants. उसके बाद में अगर हम बात करते हैं कि द ग्रोथ ऑफ biomass, जो biomass की ग्रोथ होती है वो कैसे होती है, तो biomass की जो ग्रोथ होती है वो जनरली फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के द्वारा होती है, जो presence in the presence of solar energy with the help of chlorophyll content which is presence inside the plants, यानी कि जो क्लोरोफिल कंटेंट होता है प्लांट में अवेलेबल होता है वो सोलार एनर्जी के जरिए जो है वो फोटोसिंथेसिस प्रोसेस के जरिए हमें biomass का ग्रोथ देखने को मिलता है या फिर biomass एनर्जी प्लांटेशन हमें देखने को मिलता है। तो यहाँ पर आप जैसे बात कर सकते हैं कि biomass एनर्जी जो है वो इनडायरेक्ट फॉर्म है सोलार एनर्जी का। जैसे मैंने आपसे सोलार एनर्जी के वीडियो लेक्चर में डिस्कस किया था कि biomass is the indirect form of solar energy. तो दोस्तों फोटोसिंथेसिस प्रोसेस जो है वो नेक्स्ट वीडियो लेक्चर यानी कि पार्ट टू में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूँ। तो उसके बाद में अगर हम बात करते हैं renewable energy sources in a total primary energy source is 206.5 million ton of oil equivalent. अगर हम उसे हम कंपेयर करते हैं टोटल प्राइमरी एनर्जी सोर्स के परसेंटेज के वाइज तो वो हमें मिलता है 23.4 परसेंटेज। और इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के द्वारा जो रिपोर्ट बनाई गई थी उसे हम अगर कंपेयर करते हैं तो उसके द्वारा दिया गया डेटा है 9.9 परसेंटेज। अगर हम बात करते हैं रिन्यूएबल इलेक्ट्रिसिटी, यानी कि जितनी भी हम इलेक्ट्रिसिटी इंडिया में जनरेट करते हैं उसमें से जो रिन्यूएबल इलेक्ट्रिसिटी है वो कितनी उसकी मात्रा है, उसकी मात्रा जो है वो आईए के द्वारा दी गई है 24.6 परसेंटेज जितनी जो इलेक्ट्रिसिटी जनरेट करते हैं तो वो जो है वो हम रिन्यूएबल सोर्सेस में जो जनरेट करते हैं उस रिन्यूएबल सोर्सेस में से जो है वो 263.5 टेरा वोट आवर जितनी जो है वो इलेक्ट्रिसिटी हम जनरेट कर लेते हैं हमारे रिन्यूएबल सोर्सेस जितने भी अवेलेबल है हमारे पास। तो वहीं पर अगर हम बात करते हैं biomass एंड वेस्ट में से, पर्टिकुलरली इस चैप्टर की अगर बात करें biomass एंड वेस्ट यानी कि बायो एनर्जी की बात करें तो biomass जो एनर्जी है उसमें से हमारे पास जो उसका जो सोर्स है वो अवेलेबल है 186.8 million ton of oil equivalent, यानी कि अगर आप उसे कंपेयर करते हैं टोटल प्राइमरी एनर्जी सोर्स के साथ तो वो निकल के आता है आपका 21.2 परसेंटेज। और अगर हम रिन्यूएबल इलेक्ट्रिसिटी की अगर बात करें तो उसमें जो उसका योगदान है वो है हमारा 2.9 परसेंटेज जितनी जो इलेक्ट्रिसिटी है वो हमारी जनरेट करके देता है हमारा biomass एंड बायो वेस्ट।
तो यहाँ पर ये जो डेटा है वो आईईए यानी कि इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी के द्वारा लिया गया है फर्स्ट अप्रैल 2017 टू थर्टी फर्स्ट मार्च 2018। और यहाँ पर जो है वो नीचे हमने सोर्स भी अवेलेबल कराए गए, तो वहाँ पर आप जाके पूरी की पूरी जो रिपोर्ट है आईईए की वो आप पढ़ सकते हैं। तो नेक्स्ट हम दोस्तों आज के इस वीडियो लेक्चर में बात करने वाले हैं biomass एनर्जी के जो आईईए के द्वारा कुछ ग्राफ्स दिए गए थे, तो उसमें मैं आपको biomass एनर्जी और बायो वेस्ट का जो है वो महत्व समझाना चाहता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि जो वाई एक्सिस पर जो है वो million ton of oil equivalent यानी कि वो जो है वो एक एनर्जी का यूनिट है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं वन थाउजेंड तक जो है वो स्केलिंग की हुई है। और वहीं पर एक्स एक्सिस की बात करें तो एक्स एक्सिस में जो है वो इलेक्ट्रिसिटी प्रोडक्शन और टोटल प्राइमरी एनर्जी सोर्स के जो है वो कॉलम्स दी गए हमें। तो उसमें अगर हम बात करें तो फर्स्ट जो है वो ब्लू कलर की जो आपको लाइन दिखाई दे रही है यानी कि ब्लू कलर का पोर्शन दिखाई दे रहा है वो अदर रिन्यूएबल सोर्सेज की बात की गई है। यहाँ पर जो पिंक कलर का पोर्शन दिखाया गया है वो जो है वो हीट का है। ब्लू कलर का पोर्शन यानी कि इलेक्ट्रिसिटी, येलो कलर न्यूक्लियर, वो आप अपने आप से पढ़ सकते हैं। यहाँ पर अगर आप बात करें कि biomass और बायो एनर्जी की बात करें तो bio energy and the waste which is in the green colour you can see that which is approximate. यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर हम कंपेयर करें तो 200 million ton of oil equivalent, जैसे हमने प्रीवियस स्लाइड में बात की, तो अप्रोक्सीमेट जो है वो 200 million ton of oil equivalent जितनी जो है वो हम प्रोडक्शन कर पाते हैं, यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी का प्रोडक्शन उसमें से कर सकते हैं। वहीं पर अगर हम बात करते हैं कि टोटल प्राइमरी एनर्जी सोर्स में भी आप देख सकते हैं कि अराउंड इतना ही जो है हमें परसेंटेज देखने को मिलता है टोटल प्राइमरी एनर्जी सोर्स में bio energy and bio waste के बारे में। तो यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं कि अगर हम बायो एनर्जी या फिर biomass की बात करते हैं तो उसमें पर्टिकुलरली इस चैप्टर का क्या इंपॉर्टेंट है कि उसमें हमारे पास बहुत ज़्यादा रिसोर्सेज अवेलेबल है कंपेयर टू अगर हम दूसरे सोर्सेज की बात करें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पर ये जो डेटा है वो ओवरव्यू है indian energy scenario का बाय फ्यूल एंड सेक्टर 2017 में ये डेटा जो है वो लिया गया था और यहाँ पर जो है वो इस रिपोर्ट में से ही यहाँ पर ये सोर्स लिया गया है, तो उसे आप जो है वो चेकआउट कर सकते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट बात करते हैं हम biomass एनर्जी का, अगेन क्या जो है वो इंपॉर्टेंट है, मोर इंपॉर्टेंट है। अगर हम बात करते हैं इंडिया में इंडस्ट्रियल सेक्टर की, ट्रांसपोर्ट सेक्टर की, रेसिडेंशियल सेक्टर की, सर्विसेज एंड अदर सेक्टर्स की, और टोटल जो अगर हम एनर्जी की बात करें कि जितनी एनर्जी हम यूटिलाइज कर सकते हैं, टोटल फाइनल एनर्जी कंजप्शन यानी कि टीएफसी। यहाँ पर दोस्तों इस वीडियो में जितने भी जो है वो शॉर्ट फॉर्म्स दर्शाए गए हैं उसको आपको याद रखिए, क्योंकि वो जो है वो आपकी एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। यानी कि ये हो गया आपका short form million ton of oil equivalent. उसके बाद में बात करते हैं हम total primary energy source TPS, या फिर आई ई ए। तो यहाँ पर ये जो है वो आप याद रखिए। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगर हम बात करते हैं बायो एनर्जी और वेस्ट में, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि biomass एंड बायो एनर्जी जो है वो जनरली मैक्सिमम यूज़ की जाती है रेसिडेंशियल सेक्टर में, जो मैक्सिमम है कंपेरेटिवली अगर हम बात करते हैं industrial sector, transport sector, services and other, वो कितनी है 68% जितनी जो है वो यूज़ की जाती है। तो उसे हम कह सकते हैं कि जितना भी हमारा रेसिडेंशियल सेक्टर है टोटल फाइनल कंजप्शन में, वो हमारा निर्भर रहता है बायो एनर्जी एंड वेस्ट के ऊपर। अगर हम दूसरे सेक्टर्स की बात करें तो सर्विस एंड अदर सेक्टर्स में जो है वो टेन परसेंटेज है। वहीं पर अगर हम इंडस्ट्रियल सेक्टर की बात करें तो इंडस्ट्रियल सेक्टर में भी जो है वो तेरह परसेंटेज है। वहीं पर ट्रांसपोर्ट सेक्टर अभी भी जो है वो हमारा ऑयल के ऊपर ही डिपेंडेंट रहता है, तो उसे हम नियर फ्यूचर में चेंज करते रहेंगे। तो यहाँ पर अगर हम बात करते हैं टोटल फाइनल एनर्जी कंजप्शन में जो है वो सब सेक्टर्स को मिलाकर अगर हम टोटल लेते हैं तो 27% जितना, यानी कि मेजर ऑफ द पोर्शन जो है वो बायो एनर्जी एंड वेस्ट ने कवर करके रखा है। तो यहाँ पर इसीलिए जो है हम बायो एनर्जी एंड वेस्ट पर ज़्यादा से ज़्यादा फोकस करते हैं। तो नेक्स्ट हम दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं इंस्टीट्यूशंस ऑफ इंडिया। जो है इंडियन गवर्नमेंट ने रिन्यूएबल एनर्जी के लिए जो है वो कौन सी डेडिकेटेड इंस्टीट्यूशंस जो है वो उनका निर्माण किया है, तो वो आपको याद रखना ही रखना है, क्योंकि यहाँ पर जो है वो क्वेश्चन आपसे पूछे जा सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों जो है वो मेन इंचार्ज जो है वो रेगुलेटरी बॉडी है हमारी ministry of new and renewable energy M N R E is in charge of the development of the policies which is related to the renewable energy sources in electricity sector, transport sector and heat sector in the India. यहाँ पर उसके बाद में अगर हम बात करते हैं Indian renewable energy development agency I R E D A under the M N R E functions as a non banking financial institution. तो यहाँ पर जो है वो फाइनेंशियल कोई सी भी हेल्प चाहिए तो वो हमें प्रोवाइड कराती है हमारी Indian renewable energy development agency for providing loans for renewable energy and energy efficiency projects. उसके बाद में अगर हम बात करते हैं तो ministry of petroleum and natural gas M O P N G is the overall coordinating ministry for the development of biofuels and implementation of the national biofuels policy. यहाँ पर दोस्तों इसको आपको याद रखना है क्योंकि biomass में से जो है वो आपसे पूछा जाएगा कि ओवरऑल कोऑर्डिनेटिंग अगर बॉडी की बात करें तो the ministry of petroleum and natural gas हमें देखने को मिलेगी, जो रेगुलेट करती है बायोफ्यूल्स को और implementation of national biofuels policy को। उसके बाद में अगर हम बात करते हैं तो ministry of science and technology, department of biotechnology and department of science and technology has the responsibility for innovation and has a strong focus on bio energy technology research. यानी कि बायो एनर्जी में जो है वो जितनी भी इनोवेशंस चाहिए, स्ट्रॉन्ग फोकस चाहिए, जितना भी जो है वो नियर फ्यूचर में उसको एडवांस कैसे कर सकते हैं हम इस टेक्नोलॉजी को, तो उसका जो है वो जिम्मा दिया गया है ministry of science and technology, department of biotechnology and department of science and technology को। तो उसके बाद में अगर हम बात करते हैं India is close to meeting 2022 target for 10 gigawatt of bio energy capacity. यहाँ पर जो है वो इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा 2022 के आसपास जो है वो हम 10 गीगावाट जितनी हमारी कैपेसिटी इंक्रीज कर लेंगे in form of bio energy. The principal contributor in the use of biogas is the sugar mill cogeneration plants. Sugar mill cogeneration plants जो है वो नेक्स्ट हम वीडियो लेक्चर्स आएंगे उसमें देखेंगे कि शुगर मिल कोजनरेशन प्लांट है वो प्रिंसिपल कंट्रीब्यूटर कैसे है हमारे बायोगैस जनरेशन में। The scheme to support and promotion of biomass based cogeneration in the sugar mills and other industries, यानी कि ऐसा नहीं है कि हम शुगर मिल्स में ही जो है वो प्रमोट करते हैं ऐसी biomass की जो पॉलिसी है उसको हम अदर इंडस्ट्री यानी कि अदर इंडस्ट्रियल सेक्टर में जो है वो उसको भी बढ़ाना चाहते हैं, उसका भी जो परसेंटेज है biomass का वहाँ पर उसे भी हम इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो लेक्चर में आप जो है वो इंपॉर्टेंट पैरामीटर क्या क्या ध्यान रखेंगे कि फर्स्ट आपको ध्यान रखना है कि biomass किसे कहा जाएगा, biomass में जो है वो कितने टाइप्स पड़ सकते हैं, यानी कि आपको जो है वो कौन कौन से क्लासिफिकेशंस आपको देखने को मिल सकते हैं। उसके बाद में जैसे मैंने आपसे डिस्कस किया कि यहाँ पर ये जो स्टेटिस्टिकल डेटा है उसको आपको ध्यान रखना है। उसके बाद में जो यहाँ पर ग्राफ जो है आप एज अ रेफरेंस के तौर पर ले सकते हैं, उसमें से ऐसा कोई आईएमपी नहीं है। उसके बाद में अगर हम बात करते हैं कि यहाँ पर जितनी भी जो इंस्टीट्यूशंस दी गई है जो रिन्यूएबल सोर्सेस को अरेंज करती है, उसकी पॉलिसी को अरेंज करती है, पॉलिसी को मॉडरेट करती है, उसको आपको याद रखना ही है क्योंकि उसमें से बहुत सारे एमसीक्यूज बन के आपसे पूछे जा सकते हैं। जैसे मैंने आपसे बात की कि biomass का फ्यूल जो है या फिर बायोफ्यूल्स की जो पॉलिसी है उसको जो है वो कोऑर्डिनेट करने की जो हमारी मिनिस्ट्री है वो है हमारी the ministry of petroleum and natural gas, तो वो आपको याद रखना ही रखना है। दोस्तों अगर ये आपको वीडियो लेक्चर इन्फॉर्मेटिव लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ। अगर आपको ऐसे ही रेगुलर इंटरेस्टिंग वीडियोस देखने हैं हमारे यूट्यूब चैनल पर, तो अभी तक अगर आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें और साथ ही दिए गए नोटिफिकेशन बेल को भी प्रेस करें ताकि जो आने वाले वीडियोस है उसकी अपडेट आपको जल्द से जल्द पहुंच पाए। तो मिलते हैं ऐसे ही किसी नेक्स्ट इन्फॉर्मेटिव वीडियो में, तब तक के लिए keep learning, keep supporting. Thank you, thank you very much for watching this video.